Good evening and welcome to the chemical science. तो आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं हम Peterson olefination reaction. तो इसमें जैसे कि हम सारी वीडियो में देखते हुए आए हैं कि सबसे पहले हमें रिएक्शन को पहचानना आना चाहिए। तो पहचानने के लिए सबसे पहले हम उसमें कुछ ऐसी चीज़ देखेंगे कि हम उसको देखकर पता लगा पाएँ कि ये Peterson olefination ही है। तो मैंने वो सारी चीज़ें लिख दी हैं कि उसमें क्या हमें देखना है। सबसे पहले क्या देखेंगे हम, हमारे पास कार्बोनिल कंपाउंड होना चाहिए। जो रिएक्शन होगी उसमें हमारे पास कार्बोनिल कंपाउंड होना चाहिए और अल्फा सिलिल कार्बन आयन। <clears throat> ये क्या है, आगे हम मैकेनिज्म में बात करेंगे। कार्बोनिल कंपाउंड होना चाहिए, अल्फा सिलिल कार्बन आयन होना चाहिए और ये रिएक्शन जो है वो एसिडिक एंड बेसिक कंडीशन दोनों में हो सक-, होती है। एसिडिक कंडीशन में भी होती है और बेसिक कंडीशन में भी होती है। और इसमें फॉर्मेशन ऑफ अल्कीन होता है, अल्कीन का फॉर्मेशन होता है। चलिए अब देखते हैं इसकी रिएक्शन। तो यहाँ पर रिएक्शन लिख दिया मैंने। यहाँ पर है R one C double one O R two, यहाँ पर ये मेटल, ये वाला मेटल और ये कार्बन दोनों जुड़े रहे होंगे, तो ये मेटल प्लस से अलग और ये, अ, कार्बन आयन, ये बॉन्ड इधर लेकर ये कार्बन आयन बन चुका है। ये हमारा सिलिल और ये कार्बन, कार्बन पर अनायन चार्ज, तो ये है हमारा सिलिल कार्बन आयन। जब इन दोनों को हम जोड़ेंगे तो ये बनेगा, फिर इसके बाद एसिड या बेस से कराएंगे तो ये हमारा अल्कीन का फॉर्मेशन होगा। कैसे होगा इसको अब हम देखते हैं मैकेनिज्म से। मैकेनिज्म हम दो पा-, दो पार्ट में देखेंगे। <clears throat> ये रिएक्शन जो हमारी दो कंडीशन में होती है, एसिडिक एंड बेसिक। तो सबसे पहले हम देखेंगे बेसिक बेसिक कंडीशन में इसकी मैकेनिज्म, फिर उसके बाद देखेंगे एसिडिक कंडीशन में। सबसे पहले बेसिक कंडीशन में देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने मैकेनिज्म और बेसिक कंडीशन लिख दिए। अब देखते हैं मैकेनिज्म, बेसिक कंडीशन के मैकेनिज्म। तो सबसे पहले हम इसी को ले लेते हैं जो हमारे पास कार्बोनिल कंपाउंड है, R one C double bond O R two plus. अब इसकी तो कोई ज़रूरत नहीं है हमें कि अब हम इसे यहाँ भी लिखें। अब हमें लिखना है सिलाइल कार्बन आयन। तो यहाँ से लिखते हैं, ये कार्बन रहा और ये सिलाइल, ये एस I R three और यहाँ पर ये आर थ्री दोनों क्या है अभी बताता हूँ मैं। ये एच इस तरह से और यहाँ पर ये आर थ्री, ये आर थ्री को मैं ऊपर लिख रहा हूँ और ये आर थ्री को नीचे, ये आप ध्यान देंगे। ये एस I R three का मतलब है कि एस तीन आर से जुड़ा हुआ है, तो ये है एस I R three, मैं इस तरह से दिखा रहा हूँ। और ये वाला जो आर थ्री है वो नंबरिंग की है मैंने, R one R two R three, ये ग्रुप सेम भी हो सकते हैं या फिर डिफरेंट हो सकते हैं। <clears throat> इसमें कंफ्यूज नहीं होना आपको कि ये, ये भी आर थ्री वो भी आर थ्री, मतलब क्या है उसका।
तो ये हो गया हमारे पास कार्बन आयन। तो अब ये अपने माइनस चार्ज है इसका, ये अपने माइनस चार्ज इस कार्बोनिल पर अटैक करेगा और ये वाला बॉन्ड इस तरह ब्रेक होगा। नेक्स्ट स्टेप में हमारे पास क्या होगा, ये कार्बन इस कार्बन से जुड़ जाएगा और इस ऊपर आ जाएगा माइनस चार्ज, और इसमें हम स्टीरियो भी थोड़ा दिखाएंगे। तो इस ऑक्सीजन को हम यहाँ पर दिखाते हैं और इस पर आ गया माइनस चार्ज, इस पर आ गया माइनस चार्ज, और इससे ये आर वन है ये are to, इसकी स्टीरियो भी दिखाते हैं हम। चलिए हम आर वन को नीचे की साइड और are to को ऊपर की साइड दिखाते हैं। अब ये आर वन को नीचे की साइड और ये are to को एबव दी प्लेन, ये are to. आप चाहें तो are to को यहाँ पर, आर वन को यहाँ पर, कोई भी स्टीरियो केमिस्ट्री आप कर सकते हैं। अब दूसरा वाला कार्बन से हमारे पास क्या होगा, यहाँ पर हम पहले बॉन्ड बना लेते हैं, ये बिलो दी प्लेन और ये रहा हमारा above the plane. S I M A three हम यहाँ पर, एस I R three और ये एच हमारा यहाँ पर और आर थ्री इस तरह से। <clears throat> इस कार्बन से हमारे पास H S I S I R three और आर थ्री है, तो आर थ्री को हमने एबव दी प्लेन कर दिया, एच को हमने बिलो दी प्लेन और एस I R three को हम प्लेन पर ही रखेंगे अभी। फिर अब नेक्स्ट सिस्टम में हमारे पास क्या होगा, इसके पास जो माइनस चार्ज है और माइनस के पास दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन और माइनस चार्ज होता है ना, तो अपना एक इलेक्ट्रॉन देकर इसे इधर बॉन्ड बना लेगा। तो इसका एक इलेक्ट्रॉन जाएगा तो ये निगेटिव जो है वो न्यूट्रल हो जाएगा, और इस एस आई को एक इलेक्ट्रॉन मिलेगा तो इस एस आई पर एक माइनस चार्ज आ जाएगा। चलिए अब इसको भी बना लेते हैं हम। और ये सी एक बॉन्ड इधर, एक बॉन्ड इधर, और ये इससे बॉन्ड बनाएगा तो यहाँ पर एक फोर मेंबर रिंग बनेगी। कैसे बनेगी वो देखिए, ये रहा सी, ये रहा सी, इससे लगा ये ऑक्सीजन और यहाँ पे लगा हुआ है यहाँ पर एस I R three. अब इस ऑक्सीजन ने अपने लोन पेयर मतलब जो माइनस चार्ज था उससे इधर बॉन्ड बनाया, अब ये न्यूट्रल हो गया। अब इसने इस पर जब एक इलेक्ट्रॉन इस एस आई को मिला तो इस पर आ जाएगा माइनस चार्ज, और बाकी जो हमारे पास आर वन are to है उसको हम वैसे ही बना लेंगे। ये बिलो दी प्लेन हमारे पास आर वन और ये एबव दी प्लेन हमारे पास are to, और इधर बिलो दी प्लेन एच है और इधर एबव दी प्लेन हमारे पास आर थ्री है, आर थ्री, ये हो जाएगा। अब नेक्स्ट स्टेप में होगा, हाँ अब इसमें क्या देखेंगे हम, ये ऑक्सीजन ओ और एस I R three दोनों ऊपर की साइड है, दोनों ऊपर की साइड है, तो दोनों सिन सेम सिस है या फिर सिन है, सिन कहेंगे अभी हम, क्योंकि सिस जैसे कि हमारे पास सी डबल वन सी, ये आर आर वन, इधर भी आर वन होता तो वो हमारा सिस, दोनों सेम साइड है तो इसे हम सिन भी कहते हैं। ये ऊपर की साइड है, ये ऊपर की साइड है, ये दोनों सिन पोजीशन में है। इधर भी वही है, ऊपर है, दोनों ऊपर की साइड है तो ये सिन है।
तो अब इस कार्बन और इस ऑक्सीजन में ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ज़्यादा, तो ये वाला बॉन्ड ऑक्सीजन अपनी तरफ ले लेगा। जैसे ही ये बॉन्ड इधर लेगा तो ये वाला बॉन्ड इस साइड मूव हो जाएगा। और इस सिलिकॉन से जब एक इलेक्ट्रॉन इधर आर आएगा तो ये निगेटिव जो है वो न्यूट्रल हो जाएगा, क्योंकि उसे एक इलेक्ट्रॉन मिला था तो वो निगेटिव हुआ, अब उसका एक इलेक्ट्रॉन इधर आ रहा है तो वो न्यूट्रल हो जाएगा और इधर ऑक्सीजन पर आ जाएगा माइनस चार्ज। और इस कार्बन से एक इलेक्ट्रॉन इधर गया और दूसरा इलेक्ट्रॉन आके इधर बॉन्ड बनाएगा, तो इस कार्बन पर कोई पॉजिटिव चार्ज नहीं आएगा और इस पर भी नहीं आएगा, क्योंकि इसका इलेक्ट्रॉन वही है, बस ऊपर वाला इधर घूम गया है। तो यहाँ से हमारे पास S I R three O minus यहाँ से निकल जाएगा। माइनस यहाँ पे आप लिख सकते हैं S I R three O minus. अगर इसे कहीं एच मिल जाएगा तो ये ओ एच निकल जाएगा। अब यहाँ से हो जाएगा हमारे पास सी डबल बॉन्ड सी। अब यहाँ पर हमें स्टीरियो दिखाने की जरूरत नहीं है, ये H R three H R three और इधर आर वन आर टू, ये रहा आर वन, ये रहा are to. ठीक, ये जो दोनों अभी सिन सिन कर रहा था क्या, ये दोनों ऊपर की साइड है, जब ये दोनों यहाँ से निकल गया यानी कि यहाँ से सिन एलिमिनेशन हुआ, तो यहाँ पर हम लिखेंगे, यहाँ पर हम लिख लेंगे, मैं इसको ऊपर लिखता हूँ, यहाँ पर जगह नहीं है, सिन एलिमिनेशन, सिन एलिमिनेशन। ये हो गई हमारी बेसिक कंडीशन में इसकी मैकेनिज्म। अब देखते हैं हम एसिडिक कंडीशन में, हमें नंबर टू एसिडिक कंडीशन, ऐसी कंडीशन में कैसी होगी इसकी मैकेनिज्म। एसिडिक कंडीशन हम शुरू करते हैं यहाँ से, क्योंकि ये इस तरह से आके अटैक करेगा और फिर इस तरह से बांड टूटेगा तो हमारे पास ये आ जाएगा। इसी को हम डायरेक्टली लेते हैं अब, सी सिंगल बॉन्ड सी, इधर हमारा एस आई आर थ्री और इधर नीचे की साइड हमारे पास एच है और इधर एबव द प्लेन जो हमारे पास क्या है आर थ्री ना, ये आर थ्री, और इधर प्लेन पर है हमारे पास O, below the plane R one, above the plane R two. इस ओ पर माइनस है, अब हम कर रहे हैं एसिडिक कंडीशन में, तो इसमें से एच प्लस आकर इस माइनस पर लग जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा ओ एच। यहाँ तक ठीक है। यहाँ पर क्या था हमारे पास ओ माइनस था, तो अब हम कर रहे हैं इसको एसिडिक कंडीशन में, तो एसिडिक कंडीशन में से एच प्लस आएगा और इस ओ माइनस पर लग जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा ओ एच। अब क्या होगा, अभी देखिए ये दोनों ऊपर की साइड है, जब बेस में था तो दोनों हमारा ऊपर की साइड था तो सिन था। अभी हम एसिडिक में इसको करेंगे एंटी, यानी कि हम इसको यहाँ से पहले इस ग्रुप को रोटेट कर देंगे। रोटेट कैसे करते हैं, मैं पिछली वीडियो जब स्टीरियो केमिस्ट्री पढ़ा रहा था सहार्स प्रोजेक्शन में, उसमें रोटेशन दिखाया गया था। यहाँ पर ये रोटेशन कुछ उसी तरह का होने वाला है। चलिए देखते हैं फिर से एक बार। यहाँ पर हम इसको इस तरह से ड्रा करते हैं। ये वाला जो होता है हमारा एबव द प्लेन होता है और इधर वाला जो होता है वो बिलो द प्लेन होता है। तो इधर हमारा एबव जो है वो है आर थ्री और बिलो है आर, बिलो है एच। इधर है हमारा आर थ्री और इधर है एच। चलो इतना दूर कहाँ लिख दिए भाई, चलो ठीक। एस आई आर थ्री हमारा प्लेन पर है, तो ये वाला बॉन्ड जो होता है वो प्लेन वाला होता है, ये होता है एस आई आर थ्री. अब जो S I three, S I three वाला है इसको हमें एबव द प्लेन लेकर आना है, तो हमें किस साइड रोटेट करना होगा, तो इसको हम इस साइड, इस आर को इस साइड, इस एच को इस साइड, इस तरह से हम रोटेट कर देंगे। फिर इसके बाद हमारे पास जो आ जाएगा उसको हम वहाँ पर रोटेट करने के बाद लिखेंगे। जो हम यहाँ पे कर रहे हैं रोटेशन, यहाँ पे हम लिख दें रोटेशन। रोटेट करने के बाद जो आएगा हमें यहाँ पर लिखना होगा। तो सबसे पहले हम रोटेट करके बना लेते हैं हमारे पास क्या आएगा। ये वाला एबव है, ये आप ध्यान रखेंगे। हमें इसे एबव दिखाने की ज़रूरत नहीं होती, बस मैं दिखा रहा हूँ इस तरह से कि सार्स प्रोजेक्शन में इस तरह से अगर हम दिखाए हैं तो एबव द प्लेन, ये बिलो द प्लेन और ये प्लेन पर ये अंडरस्टूड होता है, उसे दिखाने की ज़रूरत नहीं होती है। तो अभी हमारे पास यहाँ पर आ जाएगा एस आई आर थ्री और ये आर थ्री प्लेन पर बिलो द प्लेन आ जाएगा, ये आर थ्री, और एच जो है वो प्लेन पर आ जाएगा। तो अब हम इसको यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। रोटेट करने के बाद सी डबल बॉन्ड सी, हम पहले बॉन्ड बना लेते हैं, उसके बाद जिसकी जो पोजीशन है उस पोजीशन पर रख देंगे। चलिए इधर का तो नहीं बदला, O H R one R two, इधर रहेगा हमारे पास ओ एच, ये रहा आर वन और ये रहा आर टू। इधर का बदल रहा है, एबव द प्लेन आएगा हमारा एस आई आर थ्री, ये एबव द प्लेन है, यहाँ पर आएगा एस आई आर थ्री, ये रहा बिलो द प्लेन, ये आएगा आर आर थ्री, ये जो हमारा नंबरिंग वाला ये आर थ्री यहाँ पर, और यहाँ पर आ जाएगा एच। तो ये हो जाएगा हमारा इस तरह से रोटेट। इसको यहाँ से हटा देते हैं, इसका कोई काम नहीं। अब क्या होगा, थोड़ा मुँह देख लेगा होगा, रोटेशन हो चुका। हाँ, अब एच प्लस से इसको रिएक्शन कराएंगे, इसकी रिएक्शन इसकी एच प्लस से कराएंगे। इस ऑक्सीजन के पास है लोन पेयर, तो ये अपने लोन पेयर से इस H प्लस को अपनी तरफ बुला लेगा। ये अपना लोन पेयर देकर बॉन्ड बनाएगा तो इस ऑक्सीजन पर क्या आएगा, positive charge. C double bond C, इस साइड H है, बिलो दी प्लेन हमारे पास आर थ्री है, एबव दी प्लेन हमारे पास क्या है, एस आई आर थ्री, ये और ये आर थ्री, ये आर थ्री नीचे रहेगा, ठीक। और इधर नीचे की साइड हमारे पास R one, above the plane हमारे पास आर टू, और यहाँ पर ओ एच पहले से था, एक एच और आके लग रहा है इससे, तो इस पर आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि अपनी ये अपने लोन पेयर से बॉन्ड बनाया ना। अब इसको फर्दर हम कर देंगे एच टू ओ से, इसकी रिएक्शन कर देंगे हम फर्दर एच ओ एच से, एच ओ एच तो ज़्यादा छोटा हो रहा है, तो इसके पास है लोन पेयर, ये अपने लोन पेयर से इस S I three, S I R three को यहाँ से निकालेगा, ये अपने लोन पेयर से निकालेगा तो इस पर आएगा लोन पेयर से बॉन्ड बनाकर एस आई आर थ्री को यहाँ से निकालेगा और ये वाला बॉन्ड इस साइड पर हो जाएगा। और इस ऑक्सीजन के पास पॉजिटिव चार्ज है तो इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है, और यानी कि कार्बन और ऑक्सीजन में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है ऑक्सीजन की, और उस पर पॉजिटिव चार्ज है तो ये कार्बन से और तेज़ी से इलेक्ट्रॉन खींचेगा और ये वाला बॉन्ड यहाँ से एच टू ओ निकल जाएगा। यहाँ एच ओ से हम करा रहे हैं लेकिन और फिर यहाँ से एच ओ एच निकल जाएगा, एच टू ओ निकल जाएगा। तो यहाँ से S I R three O H निकल जाएगा और ये वाला एच जो है इस ऑक्सीजन जो ये ऑक्सीजन अपना lone pair bond, lone pair देकर इधर बॉन्ड बनाएगा तो इस पर आएगा प्लस और ये वाला एच इस तरह से निकल जाएगा, यानी कि S I R three O H यहाँ से निकल जाएगा, minus S I R three O H. यहाँ पर S I R three O minus निकला था, अगर कहीं कहीं सोल्यूशन में एच एच प्रेजेंट होगा तो यहाँ से एच निकल जाएगा, नहीं तो यहाँ पर S I R three O H निकल रहा है और यहाँ से माइनस एच टू ओ भी निकल रहा है, माइनस एच टू ओ भी निकल रहा है। और बन क्या रहा है यहाँ पर सी, और इन दोनों सी के बीच में एक डबल बॉन्ड आ रहा है और यहाँ पर H R three R one R two, और इस कार्बन पे ये वाला बॉन्ड घूम के इधर आ रहा है तो इस पर कोई पॉजिटिव चार्ज नहीं, इसका एक इलेक्ट्रॉन जा रहा है और इलेक्ट्रॉन इसे मिलेगा तो इस पर भी कोई चार्ज नहीं आएगा। बनेगा क्या हमारा मिला जुला कुल, कहने का मतलब है यहाँ पर सी डबल बॉन्ड सी, इधर हो जाएगा एच, इधर हो जाएगा आर थ्री, इधर हो जाएगा आर वन, इधर हो जाएगा आर टू, हो जाएगा आर वन, ये हो जाएगा R two, C double bond C H R three, ठीक। हाँ, यहाँ पर हुआ था हमारे पास सिन एलिमिनेशन, क्योंकि ऑक्सीजन और ये दोनों सेम साइड थे तो हो गया हमारे पास सिन एलिमिनेशन। अब देखिए ये एच ओ एच पर जो ओ एच हमारा निकलने वाला है और ये S I R three, S I R three, ये ऊपर की साइड है और वो नीचे की साइड है, यानी कि अब दोनों एंटी पोजीशन पर है। तो हमारे पास यहाँ पर क्या होगा, एंटी एलिमिनेशन। इसे हम पूरा कहते हैं ई टू। यहाँ पर ई टू मैकेनिज्म हो रही है। जब हम रिएक्शन मैकेनिज्म देखेंगे तब हम देखेंगे कि उसमें ई टू मैकेनिज्म क्या है, E one mechanism, E two mechanism, E one C B mechanism. जब हम रिएक्शन मैकेनिज्म देखेंगे तब उसमें देखेंगे। यहाँ पर इसका नाम पूरा होगा E two anti elimination, anti elimination. अब यहाँ पर लिख लेंगे ई टू एंटी एलिमिनेशन। तो ये थी हमारी बेसिक कंडीशन में, ये थी एसिडिक कंडीशन में, ये हो गई इसकी मैकेनिज्म। अगर आपको कुछ कहीं डाउट है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ लेंगे। हाँ, तो अब देख लेते हैं इसमें हम शॉर्ट में कैसे करेंगे इस रिएक्शन को। अगर हमें शॉर्ट में करना हो, सिर्फ इस रिएक्शन को हमें यहाँ तक दिया हो तो हम, हम कैसे करेंगे, इस पूरी मैकेनिज्म को हमें ना करना हो तो। एसिडिक कंडीशन हो चाहे बेसिक कंडीशन हो, दोनों में हमारे पास फॉर्मेशन ऑफ अल्कीन होता है। तो उससे हमें मतलब नहीं है कि इसके मैकेनिज्म पे जाएं या इसकी मैकेनिज्म जाएं या इसकी मैकेनिज्म, प्रोडक्ट हमारा सेम बनेगा, हम शॉर्ट से भी कर सकते हैं। चलिए शॉर्ट में देखते हैं कैसे करना है। तो अगर हमारे पास कार्बोनिल और सिलाइल कार्बन आयन इस तरह से दिया हो, यानी कि ये दोनों अलग अलग दिए हों तो हम कैसे करेंगे, या फिर कहीं कहीं आपको सिर्फ यही दिया होगा तब हम कैसे करेंगे। सबसे पहले इसे देख लेते हैं। अगर हमारे पास कार्बोनिल अलग और सिलाइल कार्बन आयन अलग दिया है तब कैसे करेंगे। यहाँ से ऑक्सीजन यहाँ से निकाल देंगे और यहाँ से ये एस I R three निकाल देंगे और माइनस वाइनस हम निगलेक्ट करेंगे, उसको हम नहीं देखेंगे, बस देखेंगे कि कार्बन आयन है बस। फिर इसके बाद हम इस डबल बॉन्ड को इस कार्बन से कनेक्ट कर देंगे, यानी कि ये सी डबल बॉन्ड इधर आर वन इधर are to है, ये ये चीज़ है ना, ये सी डबल बॉन्ड। अब ये जो है अब हम इसे कनेक्ट कर देंगे, ये रहा सी और इधर इसको तो हमने निकाल दिया, ये ऊपर एच और इधर हो जाएगा हमारा आर थ्री, तो ये हो जाएगा हमारा अल्कीन। ये और ये देखिए दोनों सेम, अल्कीन का फॉर्मेशन हो जाएगा शॉर्ट में। अब हम अगर इसे करें तो यहाँ से ओ एच और एस I R three निकाल देंगे और उन दोनों के बीच में एक डबल बॉन्ड बना देंगे। अब इसको देखिए और इसको देखिए, अब इसको हटा दीजिए, जो हटा दिया, यहाँ पर R one R two H R three, तब भी हमारे पास वही अल्कीन का फॉर्मेशन होगा। ये होगा हमारा शॉर्ट टर्म में। अब कुछ एग्जाम्पल देखते हैं, फिर उसके बाद हमारा थोड़ा सा कंफ्यूजन क्लियर होगा। तो अब देखते हैं हम कुछ एग्जाम्पल शॉर्ट ट्रिक से, चलिए देखते हैं। सबसे पहला एग्जाम्पल मैंने यहाँ लिखा है, नंबर वन एग्जाम्पल ये रहा।
यहाँ पर एक सिक्स मेंबर रिंग है, पहले क्या क्या मैं वो समझ लीजिए। Six member ring, below the plane O H, above the plane O B N, below the plane O B N, इधर O H above the plane, इधर above the plane O H है और इधर below the plane S I M E two P H. हो सकता है कि क्लियर ना दिख रहा हो, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। और इसकी रिएक्शन सबसे पहले हम करा रहे हैं एच टू एस ओ फोर से, और बाकी टर्म्स एंड कंडीशन दी हुई है, T H F twenty three degree Celsius, twenty four hour और ninety five percent. H two S O four यहाँ पर हमें दिख गया कि ये एसिड कंडीशन में हो रही है, एसिडिक कंडीशन में हो रही है, ठीक। और एसिड कंडीशन में अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था कि एसिडिक कंडीशन में हमारे पास होता है एंटी एलिमिनेशन। इस चीज़ को आप नोट करके रख लेंगे। एसिडिक कंडीशन में हमारे पास होगा एंटी एलिमिनेशन, और जब बेसिक कंडीशन होगी उसमें हमारे पास होगा सिन एलिमिनेशन। उसी चीज़ का यहाँ पर उसी वही चीज़ हमें यहाँ पर लगने वाली है। जब हम एसिडिक कंडीशन में करेंगे तब हमारे पास होगा एंटी एलिमिनेशन। निकलता हमारे पास क्या है, जो हमारे पास सिलिल सिलिल वाला ग्रुप होता है, सिलिकॉन वाला, वो हमारा निकलता है, और उसके बगल वाले कार्बन से एक OH निकलता है। इसके बगल में ये वाला भी OH कार्बन है, ये वाला भी OH है, और ये वाला भी इसके बगल में OH है। अब निकलेगा कौन, ये वाला या फिर ये वाला? तब बात आती है हमारे पास एसिड है कि बेस है। जब एसिड होता है तो एंटी एलिमिनेशन, तो ये OH जो है वो एबव द प्लेन और ये जो है S I M E two below the plane, यानी कि ये दोनों एक दूसरे के एंटी पर हैं। तो एसिड कंडीशन में ये दोनों निकल जाएंगे और इन दोनों के बगल में ये जो वाला, ये वाला, ये दोनों निकलेंगे और इन दोनों के बीच में यहाँ पर एक हमारे पास डबल बॉन्ड आएगा। तो प्रोडक्ट हो जाएगा हमारा कुछ इस तरह का। ये दोनों यहाँ से निकल जाएंगे, डबल बॉन्ड यहाँ पर, और इधर बिलो दी प्लेन आपका OH रहेगा और इधर एबव दी प्लेन आपका OBN। पूरा बना दें, टाइम लगेगा। OBN और इधर एबव दी प्लेन OH। ये हो जाएगा आपका प्रोडक्ट जब आप एसिड कंडीशन में कराएंगे। अब इसी को हम कर रहे हैं बेस कंडीशन में। ये दिया हुआ आपके पास के एच एम डी एस, जो कि डी एस, ये डी है, ये हमारा होता है बेस। अब बेस करते हैं, बेस में होता है हमारे पास सिन एलिमिनेशन। तो निकलना है अब हमारे पास एक तो इसे और दूसरा हमारे पास सिन एलिमिनेशन, ये बिलो दी प्लेन है, ये भी बिलो दी प्लेन है, दोनों एक दूसरे का एडजेसेंट पर, तो ये वाला हमारा यहाँ से निकल जाएगा। अब ये दोनों यहाँ से निकलेंगे और दोनों के बीच में ये डबल बॉन्ड यहाँ पर आ जाएगा। इसको हम यहाँ पर बना देते हैं, इन दोनों के बीच में यहाँ पर डबल बॉन्ड, इधर O B N above the plane, इधर O B N below the plane, और इधर क्या था above the plane O H, और इधर भी above the plane O H. तो ये हो जाएगा आपका प्रोडक्ट। पहला हो गया हमारा सिन एलिमिनेशन, एंटी एलिमिनेशन आपको याद रहेगा तो आप कर लेंगे बहुत ही ईजिली। अब देखते हैं हम दूसरा एग्जाम्पल। यहाँ पर कार्बन, इधर सी एन, इधर S I P H two T B U O है। एस I R three था जो मैंने रिएक्शन ली थी, वहाँ पर आर, आर दो आर की जगह पी एच टू है और एक आर की जगह ओ टी बी यू है, टी बी यू ओ। अब इसमें हमारे पास सिलाइल कार्बन आयन हमें दिखना चाहिए और कार्बोनिल कंपाउंड होना चाहिए। यहाँ पर तो हमारा एक ही मेदा हो गया। यहाँ पर तो हमारा सिलाइल दिख रहा है, कार्बन आयन नहीं दिख रहा है। तो फर्स्ट स्टेप में सबसे पहले हम इसको डाल कर कराएंगे के एच एम डी एस, यानी कि ये बेस से जब हम कराएंगे तो ये बेस है एच प्लस निकालेगा, तो यहाँ पर एक एच है ना, तो इस एच को यहाँ से ये निकाल लेगा, इस एच को यहाँ से निकाल लेगा, यहाँ पर आएगा माइनस चार्ज। जब इसको हम फर्स्ट स्टेप में कराएंगे तो यहाँ पर इस पर आएगा माइनस चार्ज। मैं शॉर्ट में कर रहा हूँ इसलिए मैं मैकेनिज्म पे नहीं जाऊँगा। तो इस पर आ गया माइनस चार्ज। अब आपको सिलाइल कार्बन आयन मिल गया, इसका काम खत्म हो गया ऊपर वाले का। अब दूसरे स्टेप में आते हैं। अब हमें चाहिए कार्बोनिल कंपाउंड, तो कार्बोनिल कंपाउंड हमें यहाँ पर दिख रहा है। अब कार्बोनिल कंपाउंड में से हमें ऑक्सीजन को हटाना है और इधर से ये सिलाइल ग्रुप को हटाना है, बाकी इसको डबल बॉन्ड से इस कार्बन से जोड़ देना है। ये सिलाइल हटता है तो ये बॉन्ड भी हटता है ना, मतलब आप देखेंगे क्या, यहाँ से ये बॉन्ड भी गायब होता है ना, देखिए उसमें बॉन्ड भी गायब हो रहा है ना, तो ये हटने का मतलब ये पूरा इधर से हटा दें, ये पूरा इधर से हट जाएगा, तो यहाँ पर बचेगा ये कार्बन। अब ये कार्बन जुड़ेगा इस डबल बॉन्ड से, फिर उस डबल बॉन्ड से एक सी एन लगा होगा। आगे देखते हैं, यहाँ पर ये कार्बन है, ये वाला कार्बन मैंने दिखा दिया, और इससे डबल बॉन्ड से जुड़ेगा, मैं डबल बॉन्ड इधर दिखाता हूँ, डबल बॉन्ड, इस डबल बॉन्ड से जुड़ेगा ये वाला कार्बन, ये वाला कार्बन हो गया। अब इस कार्बन से लगा हुआ है एक सी एन, तो यहाँ पर ये एक कार्बन हो गया और इससे लगेगा एक सी एन, इस तरह से। और इसके पास एक एच था, वो एच तो यहाँ पर रह गई, एच नहीं, एच कहीं नहीं जाएगा। तो इसमें ये हो जाएगा हमारा ये प्रोडक्ट, ये भी हो गया हमारा एल्कीन का फॉर्मेशन। अब तीसरा देखते हैं, तीसरा एग्जाम्पल। ये कुछ ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट नहीं लग रहा है आपको, इसमें आपको कुछ दिख ही नहीं रहा है ना, तो आपको सिलाइल दिख रहा है, सिलाइल कार्बेनाइन दिख रहा है, ना तो आपको कहीं पर कार्बोनिल कंपाउंड दिख रहा है। तो फिर मैंने इस एग्जाम्पल को इस रिएक्शन में क्यों लिखा जिसमें हमें ज़रूरत होती है। तो इसमें कुछ चीज़ें हैं जो शॉर्ट करके लिखी गई हैं। देखिए ये T B S, T B S का क्या मतलब है, अगर आप ये समझ गए तो बाकी सब समझ जाएंगे। टी बी एस का पूरा फुल फॉर्म होता है tertiary butyl di methyl silyl chloride. चलिए इसका स्ट्रक्चर यहाँ पे बनाते हैं।
टर्शियरी ब्यूटाइल, तो सबसे पहले टर्शियरी ब्यूटाइल हमारा पास ये हो गया, टर्शियरी ब्यूटाइल डाईमेथाइल, तो डाईमेथाइल हम यहाँ पर C H three C H three, silyl ये रहेगा हमारे पास, सिलाइल कार्बन नहीं रहेगा, और ये हो जाएगा हमारे पास क्लोराइड। अब इसी सी एल को हटा करके हमारे पास वहाँ पर वो लगेगा, इसका नाम है टी बी एस। चलो हमारे पास तो सिलाइल ग्रुप मिल गया, सिलाइल ग्रुप यही है। आप उस चीज़ को यहाँ पर बनाना चाहें तो बना सकते हैं, ना चाहें तो ठीक है, ऐसे ही समझिए। टी बी एस हमारे पास, इसमें हमारे पास सिलाइल ग्रुप है। अब हमारे पास कार्बन आयन, कार्बन आयन को ढूंढना है हमें, इसी के बाद हमारे पास कार्बन आयन होना चाहिए। तो कार्बन आयन नहीं है तो इसके पास एच तो है, और यहाँ पर सबसे पहले स्टेप में हमारे पास N B N B U L I से कराया गया, ये है बेस। जब भी हम बेस से कराते हैं तो यहाँ से ये एच प्लस निकाल लेगा, जब ये एच प्लस निकालेगा तो यहाँ पर आएगा माइनस चार्ज। चलिए इसको हटा देते हैं। अब यहाँ पर क्या आएगा हमारे पास, माइनस चार्ज, ठीक। अब ये हमारे पास सिलाइल कार्बन आयन बन के तैयार हो चुका है। अब दूसरे स्टेप में हमारे पास क्या ज़रूरत होती है, कार्बोनिल कंपाउंड की। सिलाइल कार्बन आयन होना चाहिए और हमारे पास कार्बोनिल कंपाउंड होना चाहिए, अगर आपने शुरू में देखा है तो उसके हिसाब से जब मैंने बताया उसके हिसाब से बता रहा हूँ। अब यहाँ पर दिया हुआ है हमारे पास बेंजोफेनोन। बेंजोफेनोन में क्या कार्बोनिल कंपाउंड है, अगर आपको इसका स्ट्रक्चर पता है तो आप कर ले जाएंगे, नहीं तो फिर बैठ के मुँह ताकेंगे। चलिए इसका स्ट्रक्चर देखते हैं। बेंजोफेनोन का स्ट्रक्चर होता है सी डबल बॉन्ड ओ और इधर पी एच, इधर पी एच। आप पी एच को चाहें तो पूरी रिंग बना सकते हैं, इधर एक बेंजीन रिंग, इधर एक बेंजीन रिंग, वो होता हमारा बेंजोफेनोन। तो यहाँ तक हमने कर लिया। अब इसके बाद हमारे पास कार्बोनिल कंपाउंड का जो ये था, यहाँ से ये ऑक्सीजन निकलेगा और इधर से ये वाला ग्रुप निकलेगा और हम इस डबल बॉन्ड से इस कार्बन को अटैच करेंगे। यहाँ पर डबल बॉन्ड कार्बन, चलिए आगे करते हैं। इधर हमारे पास एफ है और इधर S O two P H है, S O two P H, और इधर से ये हट जाएगा और ये डबल बॉन्ड जो है वो आके इस कार्बन से जुड़ेगा। तो इसके पास क्या आएगा, डबल बॉन्ड, फिर उसके बाद ये वाला कार्बन, ये रहा ये वाला कार्बन, फिर इसके कार्बन से लगे हुए हैं दो पी एच, एक पी एच इधर और एक पी एच इधर। तो ये हो गया हमारा अल्कीन का फॉर्मेशन। तो ये थी हमारे पास पीटरसन ओलिफिनेशन की रिएक्शन और ये कुछ थे उसके एग्जाम्पल। तो बस Peterson olefination reaction में बस इतना ही। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।